दोस्तों, अगर आपने Amazon Pay ICICI bank credit card को अप्लाई किया है और अगर आपका एप्लीकेशन ऑन होल्ड है और आपसे बार बार आपके डॉक्यूमेंट्स को री अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको पांच बेसिक पॉइंट्स के बारे में बताने वाला हूं। और दोस्तों इन पॉइंट्स को अगर आप फॉलो करेंगे तो जो आपकी डॉक्यूमेंट को री अपलोड करने की बार बार प्रॉब्लम आ रही है वो कंप्लीटली सॉल्व हो जाएगी। तो मेक श्योर करके वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए होइएगा तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे क्लिक कर लीजिएगा। और दोस्तों कोई भी कमेंट करने से पहले वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा, उसके बाद ही आप कोई कमेंट करिएगा। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये सबसे पहले बात करते हैं हम लोग पहले पॉइंट के बारे में। दोस्तों जो पहला पॉइंट है वो आपके कंप्लीट इनकम डॉक्यूमेंट्स को लेकर के है। दोस्तों बहुत सारे यूजर ये ध्यान नहीं देते हैं और दोस्तों जब भी उनसे उनका इनकम डॉक्यूमेंट मांगा जाता है तो वो नॉर्मली अपना आईटीआर या फिर सैलरी स्लिप को ही अपलोड कर देते हैं और वो यहाँ पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं कि उनको आईटीआर और सैलरी स्लिप के साथ उनका Computation Of Income भी कभी-कभी अपलोड करने को बोला जाता है। तो दोस्तों आप मेक श्योर कर लीजिए कि जब भी आप अपना इनकम डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करें वहाँ पे एक नज़र आप ज़रूर देख लें कि कहीं आपसे आपका Computation Of Income तो नहीं मांगा जा रहा है। और दोस्तों अगर आपको Computation Of Income नहीं पता है तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बना रखा है और दोस्तों आपको इस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप मेक श्योर करके इस वीडियो को भी चेकआउट कर लीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं हम लोग दूसरे पॉइंट के बारे में। दोस्तों जो दूसरा पॉइंट है वो आपके पीडीएफ के पासवर्ड से रिलेटेड है। दोस्तों जब भी हम अपना इनकम डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं तो दोस्तों अगर आपने उसको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड किया है तो दोस्तों आपको मेक श्योर होना है कि आपके पीडीएफ पे कोई भी पासवर्ड नहीं होना चाहिए। और दोस्तों अगर आपके पीडीएफ पे पासवर्ड रहेगा तो वहाँ पे जब भी आप डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपसे बार-बार फिर से री अपलोड करने को बोला जाएगा। तो दोस्तों मेक श्योर करिए कि आपका पीडीएफ पे कोई भी पासवर्ड ना हो और वो एकदम इमेज जो उसकी है वो क्लियर होनी चाहिए। दोस्तों अब बात करते हैं हम लोग तीसरे पॉइंट के बारे में। दोस्तों जो तीसरा पॉइंट है वो ये है कि अगर आपने बार-बार पीडीएफ को अपलोड कर लिया, अगर फिर भी वो बार-बार रिजेक्ट हो जा रहा है तो दोस्तों वहां पे आपको क्या करना है, अपने इनकम डॉक्यूमेंट्स को कंप्यूटर पे जाके स्कैन करा लेना है और फिर उन्हीं स्कैन डॉक्यूमेंट को आपको डायरेक्टली अपलोड कर देना है। आपको उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप जिस भी फॉर्मेट में स्कैन किए हों, जैसे वो नॉर्मली जेपीईजी फॉर्मेट में हो जाता है, तो दोस्तों आपको अपने इनकम डॉक्यूमेंट्स को जेपीईजी फॉर्मेट में ही अपलोड कर देना है। अब दोस्तों बात करते हैं हम लोग चौथे पॉइंट के बारे में। दोस्तों जो चौथा पॉइंट है वो ये है कि अगर आपने ये सारे तरीकों को फॉलो कर लिया है, अगर फिर भी आपका बार-बार रिजेक्ट हो जा रहा है तो वहाँ पे दोस्तों आपको कॉल करना है कस्टमर केयर को। और दोस्तों वहाँ पे एक ऑप्शन अवेलेबल होता है उनके पास ईमेल वेरिफिकेशन का। दोस्तों आपको वो एक मेल ड्रॉप कर देंगे और दोस्तों उस मेल पे आपको अपने इनकम डॉक्यूमेंट्स को फॉरवर्ड कर देना है। और दोस्तों वहां पे उस ईमेल के ही थ्रू आपके जो इनकम डॉक्यूमेंट है उनका मैनुअली वेरिफिकेशन कर लिया जाएगा और दोस्तों आपको बार-बार अपने डॉक्यूमेंट को री अपलोड करना नहीं पड़ेगा। दोस्तों आइए बात कर लेते हैं पांचवें और सबसे लास्ट ऑप्शन के बारे में। दोस्तों अगर आप इन सारे प्रोसेस को करके एकदम थक गए हैं, आपसे फिर भी बार-बार डॉक्यूमेंट को री अपलोड करने को बोला जा रहा है, तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको डायरेक्टली कस्टमर केयर को कॉल करना है और उनसे एक डोर स्टेप केवाईसी वेरिफिकेशन को शेड्यूल करा लेना है।
दोस्तों आपके घर पे एक एजेंट आएंगे और आपके जो भी इनकम डॉक्यूमेंट्स होंगे उनकी एक फोटोकॉपी को वो कलेक्ट करके लेके चले जाएंगे। और दोस्तों इस प्रोसेस में थोड़ा सा लंबा टाइम लग जाता है, क्योंकि दोस्तों जब भी आपके घर पे एजेंट विजिट करते हैं तो उस विजिट करने में नॉर्मली सात से लेके आठ दिन लग जाते हैं और जब वो डॉक्यूमेंट को लेके जाते हैं उसके बाद कम से कम दो से तीन हफ्ते तक का टाइमिंग लग जाता है आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कंप्लीट होने का। तो दोस्तों मैं इस वे को रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि दोस्तों इस वे में आपका बहुत ही ज़्यादा टाइम किल होता है। अगर आप शुरू के चार प्रोसेस को करके थक गए हैं तभी आप इस पांचवें प्रोसेस को ट्राई करिए, अदरवाइज मैं उम्मीद यही करूंगा कि आपके स्टार्टिंग के चार प्रोसेस से ही पूरा आपका काम हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों अगर आपके मन में भी कोई डाउट रह गया हो तो आप बेहिचक मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों अगर आप वीडियो में यहाँ तक आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को भी एक लाइक दे दीजिएगा, क्योंकि आपकी लाइक से काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। दोस्तों मिलते हैं एक अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।